दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल क्री एक्सपर्ट गुरुजी में। जी हाँ, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से वर्ल्ड की सबसे बड़ी राइवलरी यानी कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के मैच में, यानी कि भारत बनाम पाकिस्तान के मैच में एक बार फिर से ये दोनों टीमें भिड़ने जा रही हैं। तो क्या इस वाले मैच में हमारी टीम होनी चाहिए फैंटेसी के लिए? कौन से वो 11 प्लेयर्स हैं जो इस वाले मैच में तबाही मचाने वाले हैं, कम सिलेक्शन के साथ में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देंगे। तो स्टेट्स एनालाइजिंग के साथ में पूरा वीडियो देखेंगे। इस वाले मैच के लिए बहुत शानदार वीडियो होने वाला है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इस वाले मैच की, क्योंकि पिछला मैच तो बारिश में धुल गया था, लेकिन इस वाले मैच में खुशखबरी आपके लिए ये है, इस वाले मैच में भी यहाँ पे आपके लिए बारिश के चांसेस हैं मैच में, लेकिन फिर भी क्या होगा ना, रिजर्व डे रखा गया है, यानी कि अगर मैच नहीं हो पाता है बारिश के लिए तो उस कंडीशन में अगले दिन मैच शुरू हो जाएगा और वहाँ से मैच रीस्टार्ट होगा। तो यानी कि रिजर्व डे रखा गया है। तो भाई साहब आपके लिए फैंटेसी में क्या इससे फ़र्क पड़ने वाला है? तो मैं आपको बोलूँगा हाँ फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि अगर रिजर्व डे में मैच होगा तो भाई कंडीशन बिल्कुल बदल जाएंगी, बारिश के बाद बहुत कुछ बदलने वाला है। इसलिए इस वाले मैच में इंपॉर्टेंट है कि मैं जो प्रेडिक्शन दे रहा हूँ उनके ऊपर गौर करना, जो की प्लेयर्स बता रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि कम सिलेक्शन के साथ में बढ़िया परफॉर्मेंस देंगे आपके लिए। तो वीडियो काफ़ी शानदार है, मैच एनालाइजिंग शुरू करते हैं। आर प्रेमादासा स्टेडियम जो कि कोलंबो का ग्राउंड है। अब इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट जो है ना, मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, फाइनल पिच रिपोर्ट आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी। और एक और आपको हिंट दे देता हूँ, इससे पहले श्रीलंका और बांग्लादेश का एक मैच है, उस मैच पे भी नज़र रख के रखना कि विकेट किस तरीके का है। अगर वहाँ पे फास्ट बॉलर को मदद है तो इस वाले मैच में भी फास्ट बॉलर पे ध्यान रखना, स्पिनर्स को हेल्प है तो इस वाले मैच में भी स्पिनर्स पे ज़्यादा गौर करना है। तो उस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि श्रीलंका और बांग्लादेश के मैच में यही ग्राउंड यूज़ होने वाला है, तो भाई ज़रूर से देख लेना कि कोलंबो की पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है। अब यहाँ पे स्टेट्स के थ्रू तो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन फाइनल पिच रिपोर्ट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, इसलिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। बाकी वीडियो तो काफ़ी शानदार है, स्टेट्स के साथ में सभी एनालाइजिंग करेंगे, लेकिन फाइनल पिच रिपोर्ट और फाइनल टीम के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जैसे चाहो ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ज्वाइन जरूर कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो, सब कुछ अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बाकी सीधे बात करेंगे पिच रिपोर्ट के ऊपर, तो जैसा कि मैंने बोल दिया है कि श्रीलंका बांग्लादेश का मैच खेला जाएगा, उसके ऊपर नज़र रखना। लेकिन स्टेट्स की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान की एक सीरीज़ हुई थी, ठीक है, और ये इसी महीने यानी कि अगस्त में ही हुई थी, एक महीने पहले 26 अगस्त के करीब। उस वाले मैच में क्या हुआ था उसके ऊपर भी बात करने वाले हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ इस वाले पिच की, तो भाई देखो लंका प्रीमियर लीग के भी काफ़ी सारे मैचेज यहाँ पे खेले जा चुके हैं, वहाँ पे स्पिनर्स को बहुत तगड़ी हेल्प मिलती थी। अब यहाँ पे क्या होने वाला है, हो सकता है एशिया कप में नई पिच तैयार की गई हो, फास्ट बॉलर को हेल्प मिल जाए, तो इसीलिए फाइनल पिच रिपोर्ट के लिए वेट जरूर करना। एवरेज स्कोर जो है 240 260 के समथिंग है। लास्ट के जो चार ओडीआई मैच खेले गए हैं उनमें 26 विकेट पेसर्स को मिले हैं, 32 विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। क्लियरली मामला भाई स्पिनर्स के मामले में थोड़ा ज़्यादा भारी पड़ेगा। बाकी टोटल मैच एक सौ उनतीस खेले जा चुके हैं, जिनमें से पचहत्तर पहले बैटिंग करके जीते हैं, चौवन बाद में बैटिंग करके जीते हैं। अब यहाँ पे पिचहत्तर मुकाबले पहले बैटिंग करके जीत लिए। इसका रीज़न क्या है? क्योंकि भाई सेकेंड इनिंग्स में चलती है यहाँ पे स्पिन बॉलिंग, समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जो मैच हुआ था उसमें भी अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान ने दो सौ अड़सठ कर दिए थे पचास ओवर में, जो कि अफगानिस्तान उसको चेज नहीं कर पाया था, ऑल आउट हो गया था। अब यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स में आप देखोगे तो पेसर्स ने पाँच विकेट निकाले थे, लेकिन सेकंड इनिंग्स में चमके स्पिनर्स, जहाँ पे स्पिनर्स ने छः विकेट चटकाए। पेसर्स ने भी विकेट चटकाए थे चार विकेट, लेकिन ज़्यादा विकेट मिले स्पिनर्स के नाम पे। उससे पहला वाला मैच अगर आप देखोगे एक साल पहले खेला गया था, जो कि श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था। श्रीलंका ने 160 बनाए थे, ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया ने वो मैच आसानी से चेज कर लिया था। अब वहाँ पे अगर आप देखोगे तो पेसर्स को पहली इनिंग्स में अच्छी विकेट मिली, पाँच विकेट मिली, लेकिन सेकंड इनिंग्स में क्या हुआ, स्पिनर्स चमके, फिर पाँच विकेट जो है स्पिनर्स को मिली। तो ये देखने को मिलता है कि सेकंड इनिंग्स में यहाँ पे स्पिनर्स अच्छे चलते हैं। उसका रीज़न ये है कि पिच जो है पुरानी हो जाती है और पुरानी पिच पे स्पिनर्स अच्छे खासे विकेट निकाल लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से बॉलर्स के विकेट के एनालाइजिंग भी देख लेते हैं। लास्ट के जो चार ओडीआई मैच खेले गए हैं किस तरीके से विकेट निकाले हैं। तो पेसर्स में बात करते हैं। पेसर्स में यहाँ पे राइट हैंड फास्ट ने सात विकेट निकाले हैं, राइट हैंड फास्ट मीडियम ने आठ विकेट निकाले हैं, राइट हैंड मीडियम ने छः विकेट, साथ साथ लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम ने पाँच विकेट निकाले हैं। ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा, फास्ट बॉलर है तो अच्छे खासे विकेट चटका रहे हैं, लेकिन वेरिएशन देखने को मिलेगा आपको स्पिन बॉलिंग में। स्पिन बॉलिंग में भर भर के विकेट यहाँ पे मिलते हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ने ग्यारह विकेट चटकाए हैं, ऑफ ब्रेक ने भी ग्यारह विकेट चटकाए हैं और लेग ब्रेक भी कहीं कम नहीं है, दस विकेट उन्होंने भी चटकाए हैं। चाइना मैन को विकेट नहीं मिले, लेकिन इस वाले मैच में चाइना मैन को भी विकेट मिलते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि कुलदीप यादव जो है खेल रहे हैं इस वाले मैच में, ध्यान रखना। तो भाई वेरिएशन स्पिन में नहीं देखने को मिल रही, इसका मतलब यह है कि स्पिन बॉलिंग ज़बरदस्त चलने वाली है। बाकी हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो पाकिस्तान ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है, लास्ट के पाँच के पाँच मुकाबले जीत कर आ रही है। पाकिस्तान बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में है, लेकिन इंडियन टीम क्या इस वाले मैच में यहाँ पे थोड़ी वापसी कर पाएगी देखना होगा। बाकी यहाँ पे 133 टोटल मुकाबले खेले जा चुके हैं, 73 जो है पाकिस्तान ने जीते हैं, पचपन मुकाबले जो है भारत ने जीते इस वाले मैच में देखना होगा क्या होगा। दोनों ही कांटे की टीम है, टक्कर देने वाली एक दूसरे को। बाकी सीधे बात कर दे यार इंडिया की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो प्लेइंग इलेवन में यार देखो ओपन तो सेम है, साथ ही साथ रोहित शर्मा शुभमन गिल ओपन करते हुए दिख जाएंगे, विराट कोहली नंबर तीन पे फिक्स होने वाले हैं, श्रेयस अय्यर भी खेलेंगे डेफिनेटली नंबर चार पे। अभी यहाँ से के एल राहुल जो है फिट हो चुके हैं, ठीक है, एकदम फिट है। अभी देखना होगा यार ईशान किशन को खिलाया जाता है या फिर के एल राहुल को। मेरे हिसाब से तो यार ईशान किशन को ही खिलाना चाहिए क्योंकि लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं। अगर के एल राहुल को खिलाएंगे तो भाई सारे ही राइट ही हो जाएंगे, एक दो लेफ्ट ही ज़रूरी हैं टीम में, इसीलिए ईशान किशन का फॉर्म भी ज़बरदस्त है तो उनको टीम में रखना ज़रूरी है। बाकी यहाँ से हार्दिक पांड्या हैं जो कि आपको छः या सात नंबर पर बैटिंग करते हुए दिख जाते हैं और छः सात ओवर की बॉलिंग भी दे देंगे तो बैकअप के लिए बहुत अच्छी टीम बना सकते हैं हार्दिक पांड्या के साथ में। बाकी यहाँ से रविंद्र जडेजा हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे इस वाले मैच में, शार्दुल ठाकुर खेलने वाले हैं, कुलदीप यादव भी खेलने वाले हैं, मोहम्मद सिराज भी खेलने वाले हैं। अभी यहाँ से जसप्रीत बुमराह, आपको पता होगा पर्सनल रीजन से वो इंडिया गए थे वापस, अभी यहाँ से जसप्रीत बुमराह वापस आ चुके हैं। अभी देखना होगा टीम से कौन सा खिलाड़ी बाहर बैठाया जाता है। मोहम्मद शमी अच्छे बॉलर हैं, लास्ट मैच में भी अच्छी बॉलिंग करके आ रहे हैं, लेकिन अगर जसप्रीत बुमराह आएंगे तो मेरे हिसाब से मोहम्मद शमी को ही रोहित शर्मा बाहर करने वाले हैं। मेरे हिसाब से तो यार शार्दुल ठाकुर को बाहर करना चाहिए क्योंकि बैटिंग ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पा रहे, तो आठ नंबर पे बैटिंग रखने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। Shami as a main bowler इनके खेल रहे हैं तो यार शमी को खिलाओ ना फिर मेन बॉलर में।
आप जो है जसप्रीत बुमराह को बाहर बैठा रहे हो, माफ़ कीजिएगा मोहम्मद शमी को बाहर बैठा रहे हो, उस केस में कि बुमराह खेलेंगे तो यार शमी को खिलाना चाहिए मेरे हिसाब से। तो शार्दुल ठाकुर की जगह पे बुमराह वापसी करते हुए दिखते हैं तो बहुत अच्छी टीम बन सकती है। बाकी यहाँ से यार बात करते हैं स्टेट्स के ऊपर, सभी प्लेयर्स के स्टेट्स। रोहित शर्मा लास्ट मैच में बहुत ज़बरदस्त चले, 74 की not out पारी देखने को मिली थी। बाकी उससे पहले फॉर्म बहुत ख़राब चल रहा है। अब पाकिस्तान के अगेंस्ट इनकी प्रॉब्लम यही है कि शाहीन शाह अफरीदी आते हैं और ये चले जाते हैं। अब यहाँ से भाई साहब देखना होगा इस वाले मैच में क्या करते हैं। अब यहाँ से देखो स्टेट्स की अगर मैं बात करूँ तो स्टेट्स बहुत ख़राब है पाकिस्तान के अगेंस्ट, माफ़ कीजिएगा पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छे हैं लेकिन शाहीन शाह अफरीदी के अगेंस्ट बहुत ख़राब है। तो भाई शुरू में आएंगे पावर प्ले में शाहीन शाह अफरीदी और आउट कर सकते हैं। लेकिन भाई मेरा दिल ये कहता है कि इस वाले मैच में रोहित शर्मा जो है अच्छा चलने वाले हैं। अभी मेरा दिल कह रहा है, मैं आपको प्रेडिक्शन नहीं दे रहा, सिर्फ मेरी गट फीलिंग्स बता रहा हूँ। आप जो है अगर ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। और रोहित शर्मा से मुझे याद आया कि कुछ अंडमंड प्लेयर हैं जो फैंटेसी खेलते हैं, मैंने उनका वीडियो देखा और भाई साहब वो क्या बोल रहे हैं, रोहित शर्मा को रोस्ट करने चले हैं भाई साहब, क्या ही बोलूँ अब। मतलब यार इंडिया में कैसे कैसे लोग रह रहे हैं ये आज देखने को मिल रहा है। आ, देखने को तो बहुत पहले ही देखने को मिल चुका था, लेकिन आज पता चल रहा है कि कैसे कैसे चूतिया लोग यहाँ पे रह रहे हैं। क्योंकि रोहित शर्मा जैसे प्लेयर को रोस्ट करने चले हैं जिनकी खुद की औकात दो चवन्नी की नहीं है। अब मैंने उसका वीडियो देखा यार, अब मैं नाम तो नहीं लूँगा लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ। वीडियो देखा और वो बोल रहा है कि रोहित शर्मा नहीं चलता, ये वो बड़ा पाव फलान। भाई उसने जो किया है ना कंट्री के लिए, उसका तुमने वन सिक्सटीन भी नहीं किया, जो रवि शास्त्री बोलते हैं ना, वही मैं आपको बोल रहा हूँ। रोहित शर्मा ऐसा प्लेयर है जिसने इंडिया के लिए बहुत सारे मैचेस जीता है। न्यूजीलैंड के अगेंस्ट आपको याद होगा सुपर ओवर वाला मैच बहुत शानदार मैच था, तीन तीन दोहरे शतक लगा चुका है। आ, पिछला जो वर्ल्ड कप हुआ था 2019 का, एकमात्र ऐसा बल्लेबाज था जिसने पाँच शतक किसी वर्ल्ड कप में लगाए हों। ऐसे प्लेयर के अगेंस्ट आप कुछ बोल रहे हो जो कि इंडियन टीम का कैप्टन है, इंडियन टीम को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो भाई आपसे बड़ा महाचूतिया कौन हो सकता है। हालांकि मुझे भी पता है फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन भाई सबके हाथ में नहीं होता है। विराट कोहली भी तीन साल फॉर्म में नहीं रहा था, उसके बाद उसने भी वापसी की थी। लेकिन यार रोहित शर्मा अपना फेवरेट प्लेयर है, हमेशा रहेगा। तो रोहित शर्मा के लिए हम होप करते हैं इस वाले मैच में अच्छा करे, नहीं भी करता है तो हमेशा साथ रहूँगा क्योंकि इंडियन टीम से है, ठीक है। तो रोहित शर्मा के लिए हमेशा सपोर्ट है। बाकी जो चूतिया लोग गाली दे रहे हैं उनको मैं गाली देना फिर से चाहूँगा कि कमेंट में आप बता दो कौन सी गाली आपको सही रहे लगेगी। बाकी यहाँ सर शुभमन गिल है, शुभमन गिल लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, नेपाल के अगेंस्ट दस विकेट से जीते थे, आपको पता ही होगा। बाकी विराट कोहली, विराट कोहली अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन चार रन बना पाए थे ओनली पाकिस्तान के अगेंस्ट। शाहीन शाह अफरीदी ने बोल्ड कर दिया था, लेकिन इस वाले मैच में इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छा खासा इनका रिकॉर्ड है, ठीक है। अब यहाँ से एक और बात आपको बता देता हूँ, लास्ट ईयर 2022 में 8 सितंबर को इन्होंने वापसी की थी प्राइम फॉर्म में, यानी कि अफगानिस्तान के साथ वो मैच था जहाँ पे शतक लगाया, जो तीन साल बाद इन्होंने शतक लगाया था वो 8 सितंबर को आया था। अभी आप मैच देख लेना, मैच जो है 10 सितंबर को है, तो भाई हो सकता है इस वाले मैच में तगड़ा चल जाए। ये मैं आपको सिर्फ एक लॉजिक बता रहा हूँ, ज़्यादा कुछ खास इस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। श्रेयस अय्यर अच्छे दिख रहे थे लास्ट मैच में पाकिस्तान के अगेंस्ट, लेकिन पुल शॉट इनकी कमज़ोरी है तो जल्दी आउट हो जाते हैं। बाकी ईशान किशन खेलते तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, हार्दिक पांड्या बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देने वाले हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं।
रविंद्र जडेजा हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देंगे। नेपाल के अगेंस्ट तीन विकेट चटकाए थे, काम करेंगे अपना, रख के चलना। बाकी शार्दुल ठाकुर यार बैटिंग से तो उम्मीद मत करना, क्योंकि पाकिस्तान के अगेंस्ट तो भूल ही जाओगे बैटिंग करने वाले। हालाँकि बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हो एज ए ब्रेक थ्रू, ठीक है। बाकी यहाँ से कुलदीप यादव है, कुलदीप यादव इंपॉर्टेंट रहेंगे, खेलेंगे तो, क्योंकि स्पिन को बॉलिंग में हेल्प मिलने वाली है। साथ ही साथ पाकिस्तान के जो बॉलर हैं कुलदीप यादव के सामने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं। मोहम्मद शमी खेलेंगे तो टीम में ज़रूर रखना, बाकी सिराज तो खेलने वाले हैं उनको टीम में रखेंगे, जसप्रीत बुमराह भी खेलने वाले हैं उनको भी टीम में रखना। बाकी बेंच प्लेयर्स जैसा कि मैंने बता दिया, जसप्रीत बुमराह वापसी करते हुए देख सकते हैं, के राहुल वापसी करते हुए देख सकते हैं। अभी देखना होगा के राहुल को खिलाते हैं या फिर ईशान किशन को। अब स्टार्टिंग और डेथ ओवर की बात कर लेते हैं। स्टार्टिंग में मोहम्मद सिराज आपके लिए बॉलिंग करते हुए दिख जाते हैं, शमी साथ ही साथ हार्दिक पांड्या। बुमराह आएंगे तो मोहम्मद शमी की जगह वो बॉलिंग करने वाले हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। डेथ ओवर्स की अगर हम बात करें, रविंद्र जडेजा हैं, मोहम्मद शमी है, साथ ही साथ यहाँ से मोहम्मद सिराज भी हैं, ठीक है। तो ये डेथ ओवर में आपके लिए बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। अब यहाँ से प्लेयर्स बैटल पर नजर डालते हैं। रोहित शर्मा जो है शादाब खान के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, शाहीन शाह अफरीदी ने भी एक बार आउट किया है। शाहीन शाह अफरीदी तो बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं यार। बाकी विराट कोहली हैं जो कि शाहीन शाह अफरीदी के सामने लास्ट बार आउट हो गए थे। अब शुभमन गिल जो है हरीश रऊफ के सामने आउट हो चुके हैं। उसका रीज़न क्योंकि शुभमन गिल जो है बाउंसर के अगेंस्ट ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाते, हालांकि इनका पुल शॉट अच्छा है लेकिन फिर भी कई बार बाउंसर पे आउट हुए हैं और हरीश रऊफ बाउंसर से ज़्यादा विकेट निकालते हैं। बाकी अब श्रेयस अय्यर हरीश रऊफ के सामने एक बार फिर आउट हो चुके हैं, क्योंकि इनकी कमजोरी भी बाउंसर बॉल है, पुल शॉट खेलने जाते हैं उस चक्कर में आउट हो जाते हैं। बाकी यहाँ से यार पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन पर नज़र डालते हैं। पाकिस्तान में आपको दिख जाएंगे फ़खर जमान और इमाम उल हक ओपन करते हुए, दोनों ही लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं। साथ ही साथ बाबर आजम है, मोहम्मद रिजवान है, सलमान अली आगा, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, शाहीन शाह अफरीदी, हरीश रऊफ और यहाँ पे नसीम साहब। लास्ट मैच में क्या हुआ था, मोहम्मद नवाज़ की जगह पे खिलाया गया था फ़हीम अशरफ को, ठीक है। अब इस वाले मैच में मुझे लगता है नवाज ही खेलने वाले हैं, क्योंकि स्पिन बॉलिंग को थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी यहाँ पे, तो इसलिए नवाज आपके लिए एज ए ऑलराउंडर पिक यहाँ पे अच्छे रहने वाले हैं। बाकी यहाँ पर स्टेट्स की बात करें तो फ़खर जमान और इंडिया के अगेंस्ट ज़्यादा कुछ खास रिकॉर्ड नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। हालांकि एवरेज अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर यहाँ पे शमी खेलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की पिक बन जाएंगे फ़खर जमान, क्योंकि शमी के आगे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं। लेकिन अगर जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज जैसे प्लेयर भी हैं तो वो भी मैं इनको टीम में नहीं रखने वाला, फ़खर जमान रिस्की पिक बनेंगे, ठीक है। बाकी इमाम उल हक अच्छे पिक बन सकते हैं, ठीक है। और लास्ट मैच में भी अच्छा करके आए, सेवेंटी एट की अच्छी पारी खेली थी, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट कभी कभी ही चल पाते हैं। एवरेज बहुत ख़राब है इंडिया के अगेंस्ट, चार मैच खेले ओनली उन्नीस रन बना पाए इंडिया के अगेंस्ट, ध्यान रखना। बाकी बाबर आजम इंपॉर्टेंट रहेंगे, इंडिया के अगेंस्ट हर बार रन करते हैं। साथ ही साथ रिजवान भी बैटिंग बॉलिंग बॉलिंग नहीं विकेट कीपिंग, ठीक है, बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों से काम करके देंगे, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लासिकल शॉट खेलते हैं। बाकी यहाँ से सलमान अली आगा, अब यार पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, लेकिन ज़्यादा इन पर उम्मीद नहीं कर सकते कि कितनी बॉलिंग करने वाले हैं। अगर पाकिस्तान पहले बल्लेबाजी कर रहा है तो ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में रिस्की पिक बनेंगे, ठीक है।
इफ्तिखार अहमद है कभी कभी बॉलिंग डाल लेते हैं ऑफ़ ब्रेक, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए बल्लेबाजी कर रहे हैं। और यहाँ से शादाब खान बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देंगे, लेग ब्रेक बॉलर है इस वाले मैच में, स्पिन को हेल्प हुई तो अच्छे रहेंगे। बाकी मोहम्मद नवाज़ भी इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर स्पिन को हेल्प है, ठीक है। शाहीन अफरीदी हर बार लेके चलना है, अब इंडिया के अगेंस्ट हो चाहे कोई भी मैच हो, शाहीन अफरीदी तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ से हरीश रऊफ को भी टीम में रख के चलो। नसीम शाह तीन विकेट लगा निकाले थे लास्ट मैच में, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए थे, ठीक है। इंडिया के अगेंस्ट एक ही विकेट निकाला था शायद से इन्होंने, या फिर तीन विकेट निकाले थे, मुझे याद नहीं, आप कमेंट करके बताओ नसीम शाह ने उस वाले मैच में कितने विकेट निकाले थे, ठीक है। अब यहाँ से देखना होगा इनको टीम में ट्राई करना है नहीं करना। फिलहाल के लिए बात करें बेंच प्लेयर्स की, तो बेंच प्लेयर्स में जैसा कि मैंने बताया फ़हीम अशरफ लास्ट मैच में खेले थे, इस वाले मैच में खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये ऑलराउंडर प्लेयर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देते हैं। बाकी यहाँ से यार स्टार्टिंग और डेथ ओवर की मैं बात करूँ तो शाहीन अफरीदी आपको स्टार्टिंग में दिख जाते हैं हरीश रऊफ के साथ में, साथ ही साथ नसीम शाह भी स्टार्टिंग में दिखेंगे। पहले शाहीन अफरीदी और नसीम शाह ओवर डालने वाले हैं, फिर जब दस ओवर हो जाएंगे फिर हरीश रऊफ आने वाले हैं, ठीक है। डेथ ओवर की अगर मैं बात करूँ तो शादाब खान, हरीश रऊफ और शाहीन अफरीदी दिखेंगे। मिडिल में आपके लिए मोहम्मद नवाज, सलमान अली आगा, इफ्तिखार अहमद जैसे बॉलर आपको दिख जाते हैं। बाकी अब प्लेयर्स बैटल पर भी नज़र डाल लेते हैं। फ़खर जमान जो है कुलदीप यादव के सामने स्ट्रगल करते हैं, दो बार आउट हो चुके हैं। हार्दिक पांड्या ने भी एक बार आउट किया है। बाकी बाबर आजम, बाबर आजम कुलदीप यादव के सामने दो बार आउट हो चुके हैं, ध्यान रखना। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, कुलदीप यादव के अगेंस्ट पाकिस्तान के प्लेयर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, ठीक है। बाकी यार अभी बात करते हैं हमारी फैंटेसी की टीम के बारे में। इस वाले मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम में कौन कौन से प्लेयर हमको रखने हैं और फाइनल टीम के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जैसे चाहो ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ज्वाइन ज़रूर कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस हज़ार लोग वहाँ पे अच्छी खासी विनिंग्स निकाल रहे हैं, आप आओ चेक करो डेली टेलीग्राम पे अच्छे खासे मैचेस जा रहे हैं, आपका भी स्वागत है, ठीक है। अभी हम बात करते हैं सीधे टीम के ऊपर। फैंटेसी की टीम डिस्कस करने से पहले आपको बता दूं, एक्सचेंज ट्वेंटी टू जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड फटाफट से कर लो, क्योंकि फैंटेसी में ये एप्लीकेशन आपकी बहुत हेल्प करेगा पैसा बचाने में और पैसा बनाने में। अब डाउनलोड जिन्होंने नहीं किया उनके लिए मैंने लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाओ वहाँ पे डाउनलोड करो। रेफर कोड जो है क्री एक्सपर्ट ट्वेंटी टू आपको डालना है ताकि आपको पचास रुपये का बोनस भी मिल जाएगा। के वाई सी करोगे तो पचास रुपये फ्री में आपको कैश भी मिलेंगे, जिनको आप एज ए कैश यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे यार फ़ायदा ये है खेलने का, यहाँ पे आपको अट्ठाईस परसेंट का जो जी एस टी रूल है वो आपको बिल्कुल नहीं लगेगा। एक अक्टूबर से जो आपको पता है फैंटेसी में लगने वाला है वो यहाँ पे नहीं लगेगा। अगर आप सौ रुपये भी जमा करोगे तो सौ के सौ आपके अकाउंट में आएंगे, वो अट्ठाईस परसेंट जी एस टी आपका नहीं कटेगा यहाँ पे, ठीक है। ये आप में खेलने का आपके लिए फ़ायदा मिल जाता है, तो फटाफट से डाउनलोड कर लो आपकी और मेरी favourite application exchange twenty two, link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इस वाले मैच के लिए बहुत तगड़ी तगड़ी पिक्स आ चुकी है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब यहाँ से आपके लिए पिक्स बता देता हूँ कौन कौन सी अच्छी पिक रहने वाली है। देखो अब यहाँ से जिन लोगों को इनके इसके बारे में नहीं पता है, चैनल पे जाके चेक कर सकते हो, वीडियोस आपको मिल जाएंगे एक्सचेंज ट्वेंटी टू कैसे खेलते हैं, ठीक है, बाय सेल कैसे करते हैं, मल्टी वगैरह कैसे खेलते हैं, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। एक बार सीख लिया तो पूरी ज़िंदगी बहुत फ़ायदे में रहने वाले हो, ठीक है। तो वहाँ से सीख लेते हो तो बहुत अच्छी बात है। फिलहाल के लिए मैं बेसिक बता देता हूँ। बाय का मतलब होता है जितने पॉइंट आपको दिख रहे हैं, यानी कि जैसे कि कुलदीप यादव का पचास रुपये में बाय दिख रहा है, तो अगर पचास रुपये से यानी पचास पॉइंट से जितने ज़्यादा पॉइंट कुलदीप यादव देगा उतना प्रॉफिट आपको बनता जाएगा। मान लीजिए कुलदीप यादव ने साठ पॉइंट दिए और एक शेयर आपने उसका ख़रीद लिया तो आपके सीधे सीधे फ़ायदा होगा दस रुपये का। दो शेयर खरीद लिया तो बीस रुपये का फ़ायदा हो जाएगा। अगर पचास रुपये से कम पॉइंट दिए यानी कि चालीस पॉइंट दिए तो यानी कि दस रुपये का आपको घाटा हो जाएगा। सेल कर दो तो इसका मतलब ये है कि पैंतालीस रुपये यानी कि पैंतालीस पॉइंट से इसको कम देना चाहिए। अगर पैंतालीस पॉइंट से इसने कम पॉइंट दिए तो आप सीधे सीधे प्रॉफिट में रहोगे, लेकिन पैंतालीस पॉइंट से ज़्यादा पॉइंट दे दिए तो वहाँ पे आपको लॉस हो सकता है। तो ये बाय सेल आप समझ लेना। बाकी यहाँ पे पिक्स की बात बता देता हूँ कि कौन-कौन से प्लेयर यहाँ पे बाय के लिए अच्छे दिख रहे हैं। तो बाय पिक्स यार सबसे पहले मेरी नज़र गई थी यहाँ पे मोहम्मद सिराज, अड़तालीस पॉइंट यानी कि अड़तालीस रुपये में मिल रहे हैं। उसका रीज़न यहाँ से प्रॉफिट बना सकते हो आप, ठीक है। अब कैसे, अगर मोहम्मद सिराज जो है यहाँ से दो या तीन विकेट ले जाते हैं तो आपका काम बन जाएगा। यहाँ पे एक विकेट के लिए पॉइंट मिलते हैं बीस, यानी कि दो विकेट के आपके लिए मिल जाएंगे चालीस पॉइंट। अगर एल बी डब्ल्यू बोल्ड कर दिया तो सीधे सीधे अड़तालीस पैंतालीस पॉइंट हो जाएंगे, जो कि आपके लिए इक्वल हो जाएगा। अगर तीन विकेट ले गए तो यहाँ से मोहम्मद सिराज आपके लिए इंपॉर्टेंट बाय पिक बन सकते हैं, आपके लिए प्रॉफिट दिला सकते हैं। दूसरी पिक मुझे अच्छी लगी यहाँ से मोहम्मद नवाज की, चालीस रुपये में मिल रहे हैं ओनली, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या करना है ना, टॉस के बाद जब यहाँ पे आओगे आप बाय करने तो यहाँ पे नीचे आपको जो बटन दिख रहा है ना स्विच टू डिस्काउंट, ये वाला, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना। जैसे आप डिस्काउंट पे जाओगे, अभी डिस्काउंट अवेलेबल नहीं है, लेकिन डिस्काउंट पे जाओगे तो ये सारे प्लेयर जो हैं आपके लिए कम पैसे में दिखने लग जाएंगे, ठीक है। तो फटाफट से आओ, आपको एक्सचेंज ट्वेंटी टू डाउनलोड कर लेना। पिक्स में बता देता हूँ, मोहम्मद सिराज अच्छे पिक दिख रहे हैं, मोहम्मद नवाज भी आपके लिए बहुत अच्छे पिक दिख रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ से मुझे नज़र डालनी होगी यहाँ से हारिस रऊफ के ऊपर, ठीक है। हारिस रऊफ भी अड़तालीस रुपये में मिल रहे हैं, ये भी अच्छी चॉइस है। रविंद्र जडेजा बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देंगे। अगर इंडियन टीम पहले बैटिंग कर रही है तो रविंद्र जडेजा भी अच्छे पिक बनेंगे। बाकी यहाँ से आप शादाब खान को भी पिक कर सकते हो। शादाब खान किधर गए, ये रहे अपने शादाब खान, ठीक है, क्योंकि ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से काम करके देते हैं। दो विकेट चटका दिए और बीस तीस रन कर दिए तो भाई प्रॉफिट बन जाएगा। तो इसीलिए एक्सचेंज ट्वेंटी टू ज़रूर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोड जो है श्री क्री एक्सपर्ट ट्वेंटी टू आपको ज़रूर डालना है, ताकि पचास रुपये का बोनस के वाई सी पे पचास रुपये एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, ठीक है। फैंटेसी की टीम के बारे में विकेट कीपर में आओगे, विकेट कीपर में आपके लिए मिल जाएंगे मोहम्मद रिजवान, ईशान किशन, लोकेश राहुल खेलते हैं तो ये भी आपके लिए विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से पिक किसको करना है, मैं यहाँ से जा रहा हूँ मोहम्मद रिजवान के साथ में, लेकिन अगर इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो आप ईशान किशन को भी ट्राई कर सकते हो। सेम थिंग, अगर इंडियन टीम बल्लेबाजी कर रही है तो लोकेश राहुल को भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन मैं जा रहा हूँ मोहम्मद रिजवान के साथ में, इंडिया के अगेंस्ट अच्छा खेलते हैं, विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगे, क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ जैसे बल्ले गेंदबाज जो है कैचिंग के लिए अच्छे खासे बॉलर हैं। बाकी यहाँ से बैट्समैन में आते हैं, बैट्समैन में आपके लिए रोहित शर्मा मिल जाएंगे, लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं। और जो भी लोग बोल रहे हैं ना ये पता नहीं फालतू जो बोल रहे हैं, उनके लिए मुंह बंद करने वाला जवाब देने वाले रोहित शर्मा पहले ही एशिया कप से पहले प्रेडिक्शन दे दिया था, प्राइम फॉर्म में आने वाले हैं, चाहे एशिया कप में आए चाहे वर्ल्ड कप में आए, लेकिन प्राइम फॉर्म इनका आना बाकी है। बहुत ज़बरदस्त चलेंगे, बहुत तगड़े चलने वाले हैं। अभी देखना होगा इस वाले मैच में कितना परफॉर्म कर पाते हैं। फैंटेसी के नज़रिए से देखूं तो मैं आपके लिए सेफ चॉइस दूंगा, क्योंकि बहुत कम लोग इनको ट्राई करेंगे। शाहीन शाह अफरीदी से खतरा है, इसलिए सेफ खेलो, इनको ट्राई मत करो, ठीक है। लेकिन आप मेरे जैसा रिस्क लेना चाहते हो तो भाई ट्राई ज़रूर से करना, ग्रैंड लीग में तो ट्राई ज़रूर करना। बाकी यहाँ से विराट कोहली को ट्राई करके चलो, क्योंकि पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छे खासे रिकॉर्ड है। बाबर आजम भी ट्राई करके चलो। बाकी यार इमाम उल हक की मैं बात करूँ तो अच्छा फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन फिर भी इंडिया के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। शुभमन गिल की अगर बात करूँ, शुभमन गिल का भी यार मैं वही बोलूँगा, शाहीन शाह अफरीदी से खतरा है, साथ ही साथ हारिस रऊफ से खतरा है, और हो सकता है नसीम शाह भी इनको आउट कर दें। तीनों तिकड़ी में से कोई ना कोई शुभमन गिल को आउट कर सकता है, ठीक है। और एक और बात यह है कि इंडिया में, यानी कि इंडिया के जो जितने भी ग्राउंड हैं वहाँ पे अच्छा खासा रन बना लेते हैं, लेकिन ओवरसीज़ कंडीशन में शुभमन गिल ज़्यादा नहीं चलते हैं। श्रेयस अय्यर की अगर मैं बात करूँ, लास्ट मैच में अच्छे दिख रहे थे पाकिस्तान के अगेंस्ट, लेकिन पुल शॉट पे आउट हो गए थे। इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, लेकिन फिर वही बात कहूँगा कि यार पुल शॉट इनकी कमजोरी है, हारिस रऊफ आउट कर सकते हैं। बाकी फ़खर जमान इस वाले मैच में फ्लॉप होने वाले हैं मेरे हिसाब से। इफ्तिखार अहमद ज़्यादा रिस्क पिक बनेंगे, बाकी यहाँ से और कोई प्लेयर खेलता हुआ आपके लिए नहीं दिखेगा। तो दो बैट्समैन लेकर चल रहा हूँ, सीधा आऊँगा ऑलराउंडर सेक्शन में। सबसे पहले उठाऊंगा यहाँ से मैं मोहम्मद नवाज को। सिलेक्शन है सात परसेंट, चल गए तो भाई साहब बहुत तगड़ी विनिंग होने वाली है। अगर यहाँ पे स्पिन बॉलिंग को हेल्प है तो भाई कैप्टन वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस बनेंगे। अगर स्पिन बॉलिंग को हेल्प है, जैसा कि हमने पिच रिपोर्ट में देखा, पिच स्टैट्स में देखा, तो भाई शादाब खान भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी यहाँ से हार्दिक पांड्या भी लेकर चलूँगा। लास्ट मैच जो हुआ था यहाँ से पाकिस्तान के अगेंस्ट बैटिंग बहुत कमाल की की थी, 87 रन किए थे और साथ ही साथ बॉलिंग भी करेंगे तो भाई बहुत संभाल के रहने वाले हैं। बाकी रविंद्र जडेजा भी लेकर चलो, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं और पाकिस्तान में बहुत सारे राइट हैंडर्स आपको मिल जाते हैं। सलमान अली आगा हैं, बाबर आजम हैं, मोहम्मद रिजवान हैं, इफ्तिखार अहमद हैं, शादाब खान हैं, बहुत सारे राइट हैंडर्स मिल जाएंगे, उनको आउट करने का काम करेंगे रविंद्र जडेजा। बाकी यहाँ से फ़हीम अशरफ खेलते थे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। बॉलिंग में आते हैं, बॉलिंग में जसप्रीत बुमराह वापसी कर चुके हैं, भाई इनको टीम में लेके चलो। शाहीन अफरीदी को टीम में लेके चलो, ये भी इंपॉर्टेंट है। हारिस रऊफ भी इंपॉर्टेंट है। अभी बचते हैं एक प्लेयर, एक प्लेयर यहाँ से मैं उठाऊंगा सीधा कुलदीप यादव को, क्योंकि पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छे खासे रिकॉर्ड देखने को मिल जाते हैं, साथ ही साथ स्पिन में थोड़ी बहुत हेल्प मिल सकती है बॉलिंग में। अब यहाँ से मोहम्मद सिराज भी एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है, लेकिन अगर ट्राई करना है तो बाबर आजम को ड्रॉप करके आप सिराज को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो टीम अपनी बन के रेडी हो चुकी है, ऑलमोस्ट सेम टीम है जो कि पहले मैच में रही थी। बाकी यहाँ से यार कैप्टन वाइस कैप्टनसी बहुत कुछ डिसाइड करेगी इस वाले मैच में, क्योंकि सभी प्लेयर को पता है कि किस प्लेयर को ट्राई करना है, किसको ड्रॉप करना है। अभी बहुत सारे ऐसे प्लेयर भी हैं जिनका सिलेक्शन कम देखने को मिला, जिससे कि मोहम्मद नवाज सात परसेंट सिलेक्शन है।
अब ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन आपका डिसाइड करेगा हार जीत के मामले में। अब यहाँ से सुनो, अगर पिच रिपोर्ट में स्पिन बॉलिंग को हेल्प है तो फिर यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपको चॉइस बता रहा हूँ, रविंद्र जडेजा, शादाब खान और मोहम्मद नवाज, इनमें से आपको सीवीसी ट्राई करना है। अब मेरी पर्सनल चॉइस ये रहेगी कि अगर स्पिन बॉलिंग को हेल्प है तो मैं जडेजा साथ ही साथ मोहम्मद नवाज इन दो को करके चलूँगा। लेकिन अगर यहाँ पे फास्ट बॉलिंग को हेल्प है तो आप क्या करना, कैप्टन आपको किसको करना है, हार्दिक पांड्या को करना है, ठीक है। अगर फास्ट बॉलिंग को हेल्प है तो हार्दिक पांड्या को कैप्टन करना है, शाहीन शाह अफरीदी को वाइस कैप्टन करना है, ठीक है, समझ गए। तो ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी आपकी हार जीत डिसाइड करेगी। बाकी यही मेरी इनिशियल टीम रहेगी, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जैसे चाहो ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूँ कि नेक्स्ट मैच से मैं गिव अवे रखने की सोच रहा हूँ, तो यार कमेंट करके बताना गिव अवे रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए, अगर रखता भी हूँ तो कौन कौन इंटरेस्टेड है, ठीक है, कमेंट ज़रूर से करना। बाकी फैमिली का हिस्सा नहीं बनो तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक जिन्होंने अभी तक इस वीडियो को नहीं कहा, सबसे पहले भाई उनको बोलूँगा कि पाप लगेगा आप लोगों को, इतनी सारी मेहनत कर रहा हूँ आपकी विनिंग के लिए, आपके फ़ायदे के लिए, इतने सारे अच्छे अच्छे स्टेट्स ला रहा हूँ, तो यार और क्या चाहिए। फटाफट से लाइक दबाओ, साथ ही साथ सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करो, ऐसे ही प्यार सपोर्ट दिखाए रहो। मेन बात हैप्पी विनिंग्स करते रहो, ठीक है, विनिंग्स आपकी होनी चाहिए, यही हमारा उद्देश्य है। बाकी यहाँ पर मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, लव you all.